मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि हम जो rhoeo plant होता है इसको किस तरह से समर के लिए प्रिपेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरे पास rhoeo plant के दो वैरायटीज है। एक जो rhoeo plant होता है ये जब sunlight में रखा जाता है, मतलब कि सेमी शेड में रखा जाता है, फुल sunlight में नहीं रखा जाता है, तब उसकी जो लीव्स होती हैं वो थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं। ये देखिए, एक ये वाला मेरा जो रियो का प्लांट है उसकी जो लीव्स होती हैं वो थोड़ी सी कलरफुल रहती हैं, उसमें कुछ मार्क्स रहते हैं बीच बीच में। तो दोनों जो हैं वो बिल्कुल अलग अलग हैं, लेकिन विंटर सीजन में मैंने इनको शेडी एरिया में रख दिया था, जिसकी वजह से इसके जो कलर है वो बिल्कुल ग्रीन हो गई हैं लीव्स। लेकिन जैसे कि अब समर स्टार्ट हो रहा है तो जो अब इनकी जो लीव्स है वो बिल्कुल डिफरेंट कलर में, बिल्कुल एक तो बिल्कुल पर्पल हो जाती हैं और जो सेकंड है वो थोड़ी सी डिफरेंट रहती है, थोड़ी सी वो उसका जो क्वालिटी है वो अलग है। तो आज मैं इनकी repotting करूंगी, क्योंकि जो इस समय उनकी जो रूट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई हैं, जो प्लांट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। तो हम क्या करेंगे, इसकी repotting करेंगे, pruning करेंगे और इसको हम समर के लिए किस तरह प्रिपेयर करेंगे, चलिए अब हम देखते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये दोनों जो प्लांट है, एक प्लांट ये है, देखिए इसकी जो रूट्स है वो बहुत ही ज्यादा डेवलप हो गई हैं। तो दोनों प्लांट्स को मैंने सबसे पहले पॉट से निकाल लिया है। फ्रेंड्स, इसकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत ज्यादा पॉट के अंदर तो नहीं जाती हैं, लेकिन ऊपर ही एक जाल की तरह बना लेती हैं और फिर ये जब ग्रो करता है तो बहुत ही ज्यादा ग्रो करता है। ये देखिए, इसकी जो लीव्स होती हैं कुछ इस तरह से होती हैं, जैसा कि आप इस समय देख रहे हैं। और इसकी जो लीव्स होती हैं वो थोड़ी सी अभी ग्रीन लग रही हैं, लेकिन जब मैं इसको थोड़ा सा धूप में रखूंगी तब जो इसकी लीव्स है वो थोड़ी सी पर्पल कलर की हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितनी भी इसकी ड्राई लीव्स हैं सबसे पहले हम उन सभी को हटा लेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं जितनी भी ड्राई लीव्स हैं उन सभी को हटा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, मैंने दोनों ही प्लांट से सारे ड्राई लीव्स को हटा लिया है। ड्राई लीव्स को हटाने के बाद ये देखिए मैंने दो पॉट को सेलेक्ट किया है। फ्रेंड्स, पहले मैंने इसको 12 इंच के पॉट में लगाया था, जो कि इनके जो इनकी ग्रोथ होती है उसके हिसाब से बहुत बड़ा था। अब मैं इसको 8 इंच के पॉट में लगाने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, जो मैंने इसके लिए सॉइल प्रिपेयर किया है, इसमें मैंने नॉर्मल मेरी गार्डन सॉइल है, क्योंकि ये बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट होता है, तो आप इसको किसी भी सॉइल में लगाएंगे तो ये ईजिली ही ग्रो हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने नॉर्मल सी गार्डन सॉइल रखी है और ये जो पॉट है ये बहुत ज़्यादा मैंने फुल कर दिया था, तो अभी मैं हाफ कर दूंगी, क्योंकि इसकी जो रूट्स है अब वो थोड़ा सा ज़्यादा ही हैं। तो फिलहाल इसकी थोड़ी सी मैं पहले सॉइल को निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, दोनों पॉट से आधा आधा मैंने सॉइल निकाल लिया है। सॉइल निकालने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा सा कंपोस्ट दे दूंगी। फ्रेंड्स, इसको लगाने के बाद इसे कंपोस्ट देना आसान नहीं होता, क्योंकि इतना ज़्यादा बुशी हो जाता है कि हम इसे कंपोस्ट नहीं दे पाते हैं। तो इसके लिए मैं पहले इसकी सॉइल में कंपोस्ट दे दे रही हूँ, और अगर बाद में आपको इसको कंपोस्ट देना है तो आप इसको लिक्विड fertilizer दे सकते हैं, बट इस तरह से आप इसको fertilizer नहीं दे सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसमें थोड़ा सा fungicide भी मिक्स कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से दोनों पॉट में fungicide डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों जो सॉइल है अब ये प्रिपेयर हो गई हैं। अब हम इसमें जो प्लांट्स हैं उनको लगा देते हैं। तो फर्स्ट मैं ये वाला प्लांट इसमें लगाती हूँ। इसकी रूट्स को मैंने पहले थोड़ा थोड़ा हटा दिया। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम इसको लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से पॉट में लगाने के बाद इसकी जो रूट्स हैं उनको थोड़ा सा एडजस्ट कर देंगे जिससे कि वो पॉट के अंदर चली जाए। उसके बाद फिर हम इसमें साइड साइड में इसमें सॉइल भर देंगे। तो चलिए पहले हम इसमें अंदर सॉइल को अच्छे से भर देते हैं। फ्रेंड्स सॉइल को भरने के लिए अगर आपको किसी टूल्स की सहायता लेनी पड़ी तो उसकी किसी टूल्स की सहायता से भी आप इसको थोड़ा सा अंदर कर दीजिए जिससे कि इसकी जो रूट्स है उसमें भी थोड़ा सा जो सॉइल है वो चली जाए। फ्रेंड्स इसका अभी ग्रोइंग पीरियड है, इस समय ये बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे कि जो पहले से ग्रोथ हो चुकी है सबसे पहले हम इसकी हार्ड pruning कर देंगे। मतलब जितने भी इसके साइड में जितनी भी बड़ी बड़ी जो इसकी ब्रांचेस निकल गई हैं उनकी उनको हम अच्छे से बिल्कुल प्रून कर देंगे। तो इसका मतलब कि जो इसकी ब्रांचेस जितनी भी बड़ी हैं सभी को हम कट कर देंगे और प्लांट को बिल्कुल छोटा कर देंगे। अब मेरा जो दूसरा वाला प्लांट है उसको भी मैं इसमें लगा देती हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो मेरा प्लांट था इसमें बहुत ज़्यादा इसकी रूट्स डेवलप नहीं हुई थी, तो ये आसानी से इस तरह से लग जाएगा। लगाने के बाद हम चारों तरफ से इसमें सॉइल डाल देंगे। सॉइल डाल के फिर हम इसे प्रिपेयर कर देंगे। तो फ्रेंड्स अब देखिए ये जो प्लांट है ये भी अब छोटा हो गया है और देखने में भी अब ये खूबसूरत लग रहा है। फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, दोनों ही पॉट को फुल पॉट भर के पानी दे देंगे। जब हम पानी देंगे तो इनकी रूट्स में भी जो सॉइल है वो थोड़ी सी चली जाएगी, क्योंकि अभी जो इनकी रूट्स है उसमें कोई भी सॉइल नहीं है। तो इस तरह से हम पानी दे देंगे। पानी देने के बाद आप इसे सेमी शेड में रखिएगा, मतलब जहाँ की पर छनके धूप आती हो, क्योंकि ये जो दोनों प्लांट्स हैं ये दोनों ही रियो के प्लांट्स बिल्कुल सेमी शेड के प्लांट है। तो ये देखिए अब हमारे जो rhoeo plant की repotting हो गई है। अब ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करेंगे और बहुत ही हेल्दी ग्रोथ करेंगे। इसका जो भी अपडेट होगा वो भी मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगी। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.